Janmashtami की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आइए जानते हैं पूजा कैसे करेंगे, कैसे कान्हा को सुलाएँ, झूला कब हटाएँ और सुबह पारण कब करें, कैसे करें, क्या खाकर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, इस दिन अगर आपने उपवास किया है तो सबसे पहले तो रात जब तक कि भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव नहीं करवा लेते, कुछ भी मत खाइए, आप लिक्विड चीज़ें ले सकते हैं। और जन्माष्टमी व्रत में जो आप चौकी बिछाएँगे, चौकी पर लाल या पीला वस्त्र बिछाइएगा और उस पर कलश स्थापित कीजिए। आम के पत्ते या नारियल स्थापित करें। अब कलश पर स्वस्तिक का चिन्ह बनाएँ। आम के पत्तों से आप यहाँ पर पंचपल्लव डालना है, नारियल रखिए और लेकिन नारियल खाइएगा मत आज के दिन। उत्तर या पूरब दिशा की ओर फेस करके बैठे। थाली में कुमकुम, चंदन, अक्षत, पुष्प, तुलसी दल, मौली, कलावा रखें और खोए का प्रसाद रखें। फल, मखाना, मिश्री लें और माखन मिश्री आपको लेना है, याद रखिए। और दूसरा धनिया की पंजीरी, ये दो चीज़ें ज़रूर लेनी है। एक खीरा होगा। अब सबसे पहले तो आप व्रत रखते हैं तो पहले आप वासुदेव देव की दीपक जला लीजिए, फिर उनकी पूजा करें, नंद यशोदा की पूजा करें और फिर आप पूजा शुरू करें। तो व्रत रखने के उपरांत रात्रि आठ बजे पूजा आपको आरंभ करना है। एक खीरे को फिर से सुबह में जैसे आपने किया ना, तो आपको रात में आठ बजे फिर से करना है और फिर रात में बारह बजे। तो रात बारह बजे खीरे को काट कर उसमें श्री कृष्ण के विग्रह रूप स्थापित करें, यानी श्री कृष्ण अभी माँ के गर्भ में हैं। इसके बाद लगभग रात्रि दस बजे विग्रह अर्थात लड्डू गोपाल को खीरे से निकाल कर पंचामृत से उनका अभिषेक करें। पंचामृत में विद्यमान दूध से वंश वृद्धि होती है, दही से स्वास्थ्य अच्छा रहता है, घी से समृद्धि आती है, शहद से मधुरता बढ़ती है और बुरा से परोपकार की भावना और गंगा जल से शक्ति की भावना प्राप्त होती है। तो भगवान श्री कृष्ण को पंचामृत का अभिषेक कीजिए, शंख है तो उसी से कीजिए और सारा पंचामृत इकट्ठा कर लें, इसको बाद में प्रसाद के रूप में खाइएगा। अब तीसरे चरण की जो पूजा होगी रात बारह बजे आरंभ होगी। अब यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण को चूँकि रात बारह बजे ही वो इस पृथ्वी पर प्रकट हुए थे, तो इस समय उनको आप इसमें दिया जलाएं। इक्कीस इक्कीस यानी ट्वेंटी वन बत्ती का दिया हो तो बहुत अच्छा है। अब दिया जलाकर उनका पूजा करें, झूला झुलाएं और फिर आप कुछ समय के बाद उनको आप सुला दें। आप इसमें लोरी जरूर गुनगुनाइएगा और झूला को उठाकर साइड में रखें। अब यहाँ पर देखिए, व्रत चूँकि अंत में पारण होता है तो ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार काल निर्णय के अनुसार जब अष्टमी तिथि चलती है उस समय रोहिणी नक्षत्र रहे तब पारण नहीं किए जाते, इसलिए इस तिथि और नक्षत्र के अंत में पारण करना चाहिए। तो रोहिणी नक्षत्र जब समाप्त हो, हमने विधि विस्तार से दिया है, उसके बाद आपको करना है। और व्रत का पारण नंदोत्सव में कड़ी चावल एवं तुलसी की पूजा किया जाता है। वैसे आप गुड़ के साथ, पानी के साथ आप पारण कर सकते हैं, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।